हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 8 linear equation test paper 8 question 6 से स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट, ये Test Paper 8 की सेकंड वीडियो है। स्टूडेंट, class 8 की जितने भी हमने चैप्टर्स की वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आप क्लास 6 और class 7 book RS Aggarwal के चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो क्लास 6 और class 7 की प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। प्लेलिस्ट में जाकर आप किसी भी चैप्टर की वीडियो को देख सकते हैं। बच्चों, क्वेश्चन 6 है, फैक्टराइज है, जो पार्ट 1 है उसमें क्या दिया गया है, x cube minus three x square plus x minus three. Student, जब इस तरह के क्वेश्चन होते हैं तो उनको क्या करते हैं, हम पहले पेयर बनाते हैं। मैंने इसका पेयर बना लिया एक, और ये एक पेयर बन गया, ठीक है। अब इनमें देखेंगे कि कॉमन कौन सा है। अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या है, एक्स क्यूब है, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, तो यहाँ पर एक्स कॉमन है, बट अब यहाँ पर हमने एक्स स्क्वायर और एक्स क्यूब में से छोटा कौन सा है, एक्स स्क्वायर है, तो हम एक्स स्क्वायर को कॉमन लेंगे, सिर्फ सिंपल एक्स को नहीं लेंगे, एक्स स्क्वायर को कॉमन लेंगे। तो एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया। अब ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पर क्या है, अब यहाँ पर यहाँ पर, अ, एक्स की पावर 3 है और यहाँ पर एक्स की पावर 2 है, तो पावर माइनस हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रह जाएगा, एक्स रह जाएगा। अब यहाँ पर एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया तो माइनस थ्री रह गया, ठीक है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर लिखेंगे प्लस। अब स्टूडेंट, यहाँ पर कॉमन क्या है, कुछ भी कॉमन नहीं है, पर हमें पता है कि अगर हम 1 से इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास सेम आ जाएगा, तो एक्स माइनस थ्री आ गया। अब हम इनको पेयर बना देंगे, ये हमारा कॉमन हो गया एक्स माइनस थ्री और एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये हमारा जो क्वेश्चन 6 के पार्ट 1 का आंसर आ गया। अब पार्ट 2 क्या है, sixty three x square y square minus seven. अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर स्क्वायर तो है, पर हम यहाँ पर 7 का हम स्क्वायर नहीं बना सकते, ठीक है ना। तो हम देखेंगे इनमें से कॉमन क्या है, 7 कॉमन है, क्योंकि 7 के टेबल में 7 भी आता है, 63 भी आता है। तो मैंने 7 को कॉमन ले लिया, तो सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री होता है, x square y square as it is, और यहाँ पर माइनस, यहाँ पर क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा। अब स्टूडेंट, यहाँ पर 1 का स्क्वायर ले सकते हैं, और 9 किसका स्क्वायर हुआ, 3 का स्क्वायर हुआ, तो 7, तो ब्रैकेट स्टार्ट, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थ्री एक्स वाई का स्क्वायर माइनस यहाँ पर 1 का स्क्वायर आ जाएगा। अब स्टूडेंट, यहाँ पर आप ध्यान दोगे तो ये क्या बन गया हमारे पास, A square minus B square. तो A square minus B square का फार्मूला क्या होता है, A minus B A plus B, ठीक है। तो हम यहाँ पर ए माइनस बी ये वाला फार्मूला को फिट कर देंगे, ये हमारे पास है, हमने इसको फिट कर देना है। तो 7, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, three x y minus one, और यहाँ पर आ जाएगा three x y plus one. ये हमारा क्वेश्चन 6 के पार्ट 2 का आंसर आ गया। अब हम करते हैं पार्ट 3 क्वेश्चन 6 का, 1 minus six x plus nine x square. तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम क्या करते हैं, स्क्वायर का ले लेते हैं, फिर बिना जो एक्स की पावर 1 का लेते हैं, फिर बिना एक्स का ले लेते हैं, इनको अरेंज कर लेते हैं, ठीक है।
नाइन एक्स स्क्वायर। अब यहाँ से वैसे यहाँ पर वन का स्क्वायर भी बन जाएगा, पर जैसे आपको ठीक लगता है वैसे ही आप कर सकते हैं। अब मैं इनको अरेंज कर रही हूँ, पहले एक्स की पावर टू ले ली, अब बिना जो एक्स की पावर वन ले ली मैंने माइनस सिक्स एक्स, फिर इसको उतार लिया प्लस वन, यहाँ पर कोई साइन नहीं तो इसका मतलब प्लस वन है ये। अब ये किसका स्क्वायर हुआ, ये हो गया स्टूडेंट्स। अब इसको ध्यान से देखो तो यहाँ पर अगर हम देखें ये बन गया थ्री एक्स स्क्वायर और यह बन गया आ, क्या बोलते हैं वन का स्क्वायर, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स आपको एक हमारे पास फार्मूला था ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ पर लिखते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जिसका क्या होता था A square plus B square minus two A B, ठीक, प्लस टू ए बी। अगर यहाँ पर माइनस होता तो ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus two A B, right. अब स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देखोगे कि आपके पास ये वाला पार्ट दिया हुआ है, अगर मैं इसको ले लेती हूँ थ्री का थ्री एक्स स्क्वायर ले लेती हूँ, यहाँ पर वन का स्क्वायर, चलो इसको करते हैं थ्री एक्स स्क्वायर आ गए यहाँ पर, ठीक है, प्लस वन का स्क्वायर। अब ये इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया। अब यहाँ पर क्या माइनस का साइन है तो यहाँ पर मैंने माइनस लिख दिया, two into A into B. अब स्टूडेंट्स आप देख रहे होंगे थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स स्क्वायर आ गए यहाँ पर, और टू थ्री ज़ा six into one minus six x आ गया और वन स्क्वायर का वन आ गया। मतलब कि ये वाला पार्ट हमें दिया हुआ है, हमने क्या करना है, ये वाले पार्ट को फिट कर देना है, ठीक है ना। यहाँ पर माइनस का साइन है तो हम A minus B whole square का फार्मूला लिखेंगे। तो स्टूडेंट्स एज इट इज़ हम लिख देंगे थ्री एक्स और यहाँ पर माइनस का साइन वन का होल स्क्वायर, ये हमारा पार्ट थ्री का आंसर आ गया, ठीक है। अब हम करते हैं पार्ट फोर। पार्ट फोर हमारे पास दिया गया है seven x square minus nineteen x minus six. अब बच्चों यहाँ पर देखो कि हमारे पास इसके हम फैक्टर कैसे बनाएं, ठीक है ना। तो कुछ कॉमन है ना, इसका स्क्वायर सेवन का स्क्वायर हो सकता है ना ही सिक्स का स्क्वायर हो सकता है। तो यहाँ पर चलेगा मिड स्प्लिट मेथड चलेगा, मिड जो स्प्लिट वाला मेथड है ना वो वाला चलेगा। तो अब यहाँ पर क्या है हमारे पास सेवन है, तो पहले तो हम क्या करेंगे सेवन को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास क्या आया फोर्टी टू आया, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस का साइन है तो स्टूडेंट्स हमें दो नंबर ऐसे अरेंज करने हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पर तो 42 आए, ठीक है, पर माइनस करने पर यहाँ पर माइनस का साइन है, माइनस करने पर क्या आए 19 आए। अब स्टूडेंट्स अगर आप मन जैसे फैक्टर बना सकते हो तो बना लो, जैसे सेवन सिक्स फोर्टी टू होता है, बट आप यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सेवन में से सिक्स को माइनस करेंगे तो वन आएगा। हमारे पास क्या चाहिए, हमें नाइनटीन चाहिए, ठीक है। अगर आगे आप अगर माइंड में कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, तो आपने क्या करना है, फोर्टी टू के फैक्टर बनाने हैं। तो किस पे जाएगा, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, आगे किस पे चलेगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन वन ज़ा सेवन। अब हम स्टूडेंट्स इनको पेयर बनाएंगे। अब हमारे पास ये पेयर बन गया, टू थ्री ज़ा सिक्स और सेवन वन ज़ा सेवन, सिक्स इंटू सेवन तो हो ही नहीं सकता हमारे पास, ठीक है ना। फिर हम नीचे से चलेंगे, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी टू आया, और ट्वेंटी वन में से हमने क्या करना है, टू को माइनस किया, हमारे पास नाइनटीन आया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या माइनस का साइन है, यहाँ पर है, तो अगर minus twenty one plus two करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस नाइनटीन आ जाएगा। तो यहाँ पर हम फिक्स करते हैं, ये फैक्टर्स बनाते हैं, seven x square minus twenty one x, तो यहाँ पर आएगा plus two x minus six. अब इनका पेयर बना दिया और एक इसका पेयर बन गया। अब यहाँ पर क्या है, सेवन के टेबल में सेवन भी आता है, ट्वेंटी वन भी आता है, सेवन हमने कॉमन ले लिया। अब दोनों में एक्स भी है, इनमें से स्मॉलर कौन सा एक्स है, तो एक्स वाला ले लिया हमने। अब सेवन एक्स से सेवन कट गया, यहाँ पर आ गया एक सिम, मतलब सिम, सिंगल एक्स रह गया, और यहाँ पर आएगा माइनस का साइन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, एक्स से एक्स कट गया, ठीक है। प्लस यहाँ पर टू आया, टू कॉमन आएगा ना क्योंकि टू के टेबल में वन भी आता है और सिक्स भी आता है, तो यहाँ पर क्या है एक्स माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, तो हमारे पास क्या आ गया seven x plus two x minus three, ये हमारा आंसर आ गया पार्ट फोर का। स्टूडेंट क्वेश्चन सेवन करेंगे। क्वेश्चन सेवन है, सॉल्व करना है two x plus seven upon three x plus five equal to fifteen upon seven. Student जब भी Rational Number में हो ना या फैक्टर फैक्टर ये फ्रैक्शन की फॉर्म में हो तो हम क्या करते हैं करते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो सेवनटीन को मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स प्लस सेवन से इक्वल टू फिफ्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स प्लस फाइव से। स्टूडेंट्स आप ये स्टेप मिक्स इसको स्लिप भी कर सकते हो, ठीक है ना, मिस भी कर सकते हो, आप डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको कन्फ्यूज़न होती है तो आप इस तरह से लिख के फिर मल्टीप्लाई कर लो। तो सेवनटीन को टू से मल्टीप्लाई किया तो सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर एक्स आ जाएगा प्लस, और सेवनटीन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, नाइन फोर कैरी, सेवन वन ज़ा सेवन प्लस फोर वन हंड्रेड नाइनटीन, फिफ्टी थ्री ज़ा फोर्टी फाइव एक्स प्लस फिफ्टीन फाइव ज़ा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू कैरी, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस टू सेवेंटी फाइव। अब एक्स के टर्म को हमने एक साथ कर लेना है, थर्टी फोर एक्स यहाँ पर आ जाएगा माइनस, यहाँ पर प्लस है, इधर आके माइनस फोर्टी फाइव एक्स हो गया, सेवेंटी फाइव है, यहाँ पर प्लस वन वन नाइन है, यहाँ पर माइनस वन वन नाइन आ गया। थर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में से थर्टी फोर को माइनस करना है, साइन कौन सा रहेगा माइनस का, क्योंकि बड़ा वाला नंबर जो है फोर्टी फाइव है उसका माइनस का साइन है। फोर्टी फाइव में से थर्टी फोर को माइनस करेंगे तो फाइव में से फोर लेस किया वन, फोर में से थ्री लेस किया वन, तो इलेवन एक्स आ गया इक्वल टू। अब यहाँ पर भी हम माइनस ही करेंगे, बड़ा वाला डिजिट वन वन नाइन उसका माइनस का साइन है तो यहाँ पर माइनस आएगा। वन वन नाइन में से हमने सेवेंटी फाइव को माइनस करना है, नाइन में से फाइव लेस किया फोर, इलेवन में से सेवन लेस किया फोर, तो फोर्टी फोर आ गया।
ये माइनस से माइनस कट गया तो x की वैल्यू निकल जाएगी यहाँ पर forty four upon eleven, eleven four the forty four, तो x की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, फोर आ गई। बच्चों क्वेश्चन एट करेंगे। क्वेश्चन एट क्या है, five years ago a man was seven times as old as his son, after five years he will be thrice as old as his son, find their present age. अब स्टूडेंट्स ये देखो क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंस है। अब यहाँ पर क्या बताया गया है, जो पाँच साल पहले जो मैन की एज क्या है अपने सन की एज के सेवन टाइम्स है, और आफ्टर फाइव इयर्स के बाद क्या होगी, जो सन की एज के थ्राइस होगी। अब स्टूडेंट्स ना तो हमारे पास इनकी पहले तो हमें प्रेजेंट एज को फाइंड आउट करना पड़ेगा, तो हम क्या कर लेते हैं, प्रेजेंट एज जो होगी सन की क्या होगी, इस साथ साथ लिखते ही जाते हैं। प्रेजेंट एज मैंने सन की एज को मान लिया एक्स, तो यहाँ पर लिखते हैं let present age of son be x years, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर क्या है, हमें जो एज दी गई है मैन की वो क्या दी गई है, फाइव इयर्स एगो की, मतलब फाइव इयर्स एगो। तो पहले तो हम क्या करेंगे, सन की जो है एज को निकालेंगे। अब स्टूडेंट पाँच साल पहले, सपोज आज आपकी एज क्या है फिफ्टीन ईयर्स है, तो पाँच साल पहले तो क्या हो जाएगी, माइनस फाइव कर देंगे तो टेन ईयर्स हो जाएगी, मतलब फिफ्टीन में से फाइव माइनस करेंगे तो प्रेजेंट एज क्या है एक्स है, तो एक्स में से हमने फाइव को माइनस कर दिया तो ये हमारे आ जाएगी सन की प्रेजेंट एज आ जाएगी, ओ फाइव ईयर्स एगो की एज आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे five years ago age of son, क्या करेंगे प्रेजेंट एज में से फाइव को माइनस कर देंगे तो हमारी आ जाएगी पाँच साल पहले वाली एज आ जाएगी। अब पाँच साल वाली एज जो मैन की एज क्या थी, जो सन की एज थी ना, ये सन की एज थी पाँच साल पहले, पाँच साल पहले, तो ये इसका सेवन टाइम्स है, सेवन टाइम्स से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे सेवन से, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे five years ago age of man, तो जो सन की एज थी ना एक्स माइनस फाइव इसके सेवन टाइम्स थी, मतलब सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, सेवन को एक्स से मल्टीप्लाई seven x minus thirty five years. अब स्टूडेंट्स ये क्या थी हमारी पाँच साल पहले एज थी। अब हमने क्या करना है कि अब की एज प्रेजेंट एज को निकालना है, तो हम क्या करेंगे, ये हमारी जो ये आ गई थी ना हमारी seven x minus thirty five, देखो सन की एज को तो हमने प्रेजेंट एज को एक्स मान लिया, तो अब जो मैन है उसकी प्रेजेंट एज क्या होगी पाँच साल। अब यहाँ से पाँच साल हमने करना है, तो ये तो थी पाँच साल पहले की एज, तो अब की एज क्या हो गया, पाँच साल का डिफरेंस हो जाएगा, तो इसमें क्या हो जाएगा हम फाइव को ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे present age of एज ऑफ मैन। तो क्या करेंगे, प्रेजेंट एज तो सेवन एक्स, ये हमारी पाँच साल पहले वाली एज थी, seven x minus thirty five. अब जो पाँच साल बाद अब क्या एज हो जाएगी, यहाँ पर पाँच ऐड कर देंगे, फाइव को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, सेवन एक्स, थर्टी फाइव में से फाइव माइनस किया तो माइनस थर्टी ईयर्स आ जाएगा। समझ आ गया यहाँ तक, ठीक है बच्चों। अब हम करते हैं क्वेश्चन क्या लिखा गया है, after five years he will be thrice as old as his son. After five year, अब फाइव ईयर्स के बाद जो सन की एज क्या होगी, पहले हम वो लिखते हैं, after five years age of son will be, क्योंकि ये फ्यूचर है, आफ्टर मतलब कि आज से पाँच साल बाद क्या हो गई। तो हम क्या करेंगे स्टूडेंट, अब एज जो प्रेजेंट एज क्या थी सन की, वो थी एक्स थी, तो हम एक्स में क्या कर देंगे, फाइव को ऐड कर देंगे, तो ये पाँच साल वाली पहले वाली एज आ गई, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या था, हमने पाँच साल पहले वाली एज निकालना था, तो प्रेजेंट एज में से हमने फाइव को माइनस कर दिया। अब हम बाद की एज निकालें, फाइव साल मतलब five years after five years वाली, मतलब पाँच साल बाद जो एज क्या होगी वो निकालनी है। तो मैंने यहाँ पर क्या फाइव को ऐड कर दिया, एक्स प्लस फाइव ईयर्स, ठीक है। अब यहाँ पर after five years age of man will be, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर मैन की एज क्या है, सेवन एक्स माइनस थर्टी। अब इसमें भी पाँच साल के बाद क्या होगी एज, तो हम क्या करते हैं फाइव को ऐड कर देंगे, seven x minus thirty plus five. तो अब ही हम इसको सॉल्व कर देंगे, तो यहाँ पर क्या माइनस प्लस माइनस करेंगे, माइनस का साइन आएगा क्योंकि थर्टी जो है बिगर नंबर है, थर्टी में से फाइव लेस किया ट्वेंटी फाइव ईयर्स, ये आफ्टर फाइव ईयर्स की एज है। यहाँ तक आपको समझ आ गया। अब हम चलते हैं according to question. According to question अब हम इक्वेशन बनानी है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है कि five years ago a man was seven times as old as his son, after five years he will be thrice as old as his son. तो उसमें मैन की एज क्या है, seven x minus twenty five और आफ्टर फाइव ईयर्स के, और इसकी एज क्या है सन की एक्स प्लस फाइव। अब जो मैन की एज है ये सन की एज के थ्राइस होगी आफ्टर फाइव ईयर्स। मतलब कि अब हमने क्या करना है, ये इक्वेशन बनाई है, इक्वल टू का साइन है, इक्वल बनाना है। तो जो मैन की एज है ये सन की एज के थ्राइस है, मतलब कि तीन गुना है। तो हम क्या करेंगे, सन की एज को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बिल्कुल इक्वल बन जाएगा, ठीक है। तो seven x minus twenty five, यहाँ पर किया थ्री एक्स प्लस फिफ्टीन आ गया। अब एक्स के टर्म को एक साथ कर लिया, सेवन एक्स, यहाँ पर प्लस एक्स थ्री एक्स है, यहाँ पर माइनस थ्री एक्स हो गया, यहाँ पर फिफ्टीन, यहाँ पर माइनस टू फाइव है, ट्वेंटी फाइव है, तो यहाँ पर प्लस ट्वेंटी फाइव आ गया।
सेवन में से थ्री लेस गया, फोर एक्स आ गया। फिफ्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव हमारे पास कितना आ जाएगा, फोर्टी। ठीक है, एक्स की वैल्यू निकालते हैं, forty upon four, four ten ज़ा फोर्टी, एक्स की वैल्यू आ गई टेन। और प्रेजेंट एज ऑफ सन क्या होगी, टेन ईयर्स। तो यहाँ पर लिखेंगे present age of son, present age निकाले ना हमने, टेन ईयर्स आ गई। और प्रेजेंट एज ऑफ मैन, हमने प्रेजेंट एज जो हमने निकाली थी ना मैन की, उसमें हम एक्स की वैल्यू को पुट कर देंगे। अब प्रेजेंट एज ये थी, ये थी मैन की, तो यहाँ पर क्या है, सेवन एक्स माइनस थर्टी, तो सेवन एक्स की value ten minus thirty, seventy minus thirty कितने आ जाएगी, फोर्टी ईयर्स। ठीक है, तो आंसर में लिखते हैं age of son, present age of son is ten years and present, present age of man is forty five, forty years. ठीक है स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम क्वेश्चन एट तक ही सॉल्व करेंगे। स्टूडेंट्स आई होप आपको ये सिक्स सेवन एट तीनों क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मैसेज कर सकते हैं। स्टूडेंट्स अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन नाइन से सॉल्व करेंगे। Thank you for watching.